मध्य प्रदेश shiksha portal पर कक्षा नौवीं से लेकर बारहवीं तक के सभी स्टूडेंट की जो है ekyc होना है। तो इस वीडियो में आपके लिए जो कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कि आप जो है ekyc कैसे कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आप जो है ekyc कैसे कर सकते हैं स्वयं ही। अगर आपके पास जैसे कि साइबर कैफ़े है, ऑनलाइन की शॉप है, सीएससी सेंटर है, तो आप जो है अपने सेंटर से भी जो है ekyc कर सकते हैं स्टूडेंट की। तो जैसे कि मान लीजिए ekyc अब हम जो है दो तरह से कर सकते हैं। पहला तरीका है ओटीपी के माध्यम से। अगर जो स्टूडेंट है उसके आधार कार्ड से जो है मोबाइल नंबर लिंक है तो आप जो है ओटीपी के माध्यम से भी ekyc कर सकते हैं। अगर जैसे कि मान लीजिए जो स्टूडेंट है उसके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक नहीं है या फिर जो मोबाइल नंबर लिंक है वो मोबाइल नंबर जो है गुम गया है, तो ऐसे में आप जो है फिंगरप्रिंट डिवाइस के माध्यम से भी जो ekyc कर सकते हैं अंगूठा के माध्यम से। तो इस वीडियो को आप पूरा देखिए। इस वीडियो में आपके लिए जो है मैंने कंप्लीट जानकारी दी है कि आप ओटीपी या फिर फिंगरप्रिंट के माध्यम से ekyc कैसे कर सकते हैं और आपके लिए जो है प्रिंट कैसे निकालना है। तो आप इस वीडियो को जो है पूरा देखिए। ekyc करने के लिए आपके लिए जो है गूगल में जाना और यहाँ पर आपके लिए जो है टाइप करना है ekyc shiksha portal. तो आप सीधे जो है ये लिंक आएगा सब आपके लिए सबसे ऊपर, इस पर आप क्लिक कीजिए तो आपके सामने जो है ये पेज ओपन होगा। या फिर आपके लिए जो गूगल में जाना है और यहाँ पर आपके लिए जो है टाइप करना है MP shiksha portal. तो जैसे ही आप ये टाइप करेंगे तो आपके सामने जो है सबसे पहले नंबर पर लिंक आएगा। इस लिंक पर आप क्लिक करेंगे तो ये पेज आपके सामने ओपन होगा और यहाँ पर ये ekyc लिखा है, इस पर आपके लिए क्लिक कर देना है। तो आप जो है सेम इसी पेज पर आ जाएंगे। या फिर आपके लिए जो है इसका लिंक मैं जो है इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप सीधे जो है उस पर क्लिक करके आप जो है इस पेज पर आ सकते हैं। तो आपके लिए जो है सबसे पहले यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर करना है और यहाँ पर आपके लिए जो है नीचे मोबाइल नंबर री एंटर कर देना है। दोबारा से आपके लिए जो है मोबाइल नंबर डाल देना है और इसके बाद ये कैप्चर कोड डालने के बाद आपके लिए जो है ओटीपी प्राप्त करें पर आपके लिए क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैं जो है मोबाइल नंबर डाल दिया है मैंने, यहाँ पर ये कैप्चर कोड डालूंगा और यहाँ पर हम ओटीपी प्राप्त करें पर क्लिक करूँगा। तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ। जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारा जो मोबाइल नंबर है उस पर जो है ओटीपी सेंड हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी जो है हमारी प्रोसेसिंग जो है चल रही है। तो यहाँ पर हम इस प्रोसेसिंग को जो है कंप्लीट होने देते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ओटीपी जो है हमारे मोबाइल नंबर पर सेंड हो चुका है। तो यहाँ पर हम ओके पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप ओके पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सेकंड चल रहे हैं। ये सेकंड समाप्त होने के बाद आप जो है ओटीपी को रिसेंड भी कर सकते हैं अगर आपके लिए जो है पहली बार में प्राप्त नहीं हुआ हो तो। तो हमें जो है ओटीपी मिल चुका है। यहाँ पर हम ओटीपी को एंटर करेंगे। ओटीपी एंटर करने के बाद यहाँ पर ये लिखा है सबमिट ओटीपी, इस पर आपके लिए क्लिक कर देना है।
अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके लिए जो है समग्र आईडी डालने का ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पर आपके लिए जो स्टूडेंट की जो नौ अंकों की समग्र आईडी है वो यहाँ पर आपके लिए जो है इंटर करना है। जो सबसे ऊपर रहती है वो जो है आठ अंक की वो है परिवार आईडी। तो आपके लिए जो यहाँ पर स्टूडेंट के नाम के सामने जो आईडी लिखी है नौ अंकों की, उस आईडी को एंटर कीजिए। और यहाँ पर ये जो कैप्चर कोड लिखा है, ये कैप्चर कोड डालने के बाद आपके लिए जो है विद्यार्थी की जानकारी देखें पर आपके लिए क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर हम विद्यार्थी की जानकारी देखें पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपके लिए जो है विद्यार्थी की सारी जानकारी जो है देखने को मिल जाती है, जैसे कि district, block, name, father name, समग्र आईडी और एकेडमिक ईयर, स्कूल का नाम। तो यहाँ पर ये जो है सारी इन्फॉर्मेशन आपके लिए देखने को मिल जाती है कौन सी क्लास में है। तो ये देखने के बाद आपके लिए जो है आधार ekyc पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर हम आधार ekyc पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपके जो आधार कार्ड नंबर डालने का ऑप्शन आ जाता है। यहाँ ऊपर चेकबॉक्स लगाइए और चेकबॉक्स लगाने के बाद आपके लिए जो है यहाँ पर स्टूडेंट का आधार नंबर एंटर कर देना है। आधार नंबर एंटर करने के बाद यहाँ पर आपके लिए जो है आधार नंबर री इंटर कर देना है। अब यहाँ पर आपके लिए जो है दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं, ओटीपी द्वारा ekyc करें और ekyc थ्रू biometric. अगर स्टूडेंट के आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक है तो आप जो है ओटीपी के माध्यम से भी ekyc कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपके लिए जो है ekyc थ्रू biometric पर क्लिक कर कर दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं जो है ekyc through biometric device पर क्लिक करूँगा। तो यहाँ पर जैसे ही हम एक बार क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद ये जो है ऑटोमेटिकली हमारे सिस्टम में जो है सर्च कर लेगा कि हमारे सिस्टम से जो है कौन सी फिंगरप्रिंट डिवाइस लगी है। तो यहाँ पर आपके लिए एक बार क्लिक करना है और इसके बाद आपके लिए जो है बार बार क्लिक नहीं करना है और इसके बाद आपके लिए जो थोड़ा इंतज़ार करना है। तो यहाँ पर मैंने इस पर क्लिक कर दिया है। अब यहाँ पर हम जो है थोड़ा इंतज़ार करते हैं। अगर आप ओटीपी के थ्रू करेंगे तो आपने जैसे कि यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे तो हमारा जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी चला जाएगा, ओटीपी इंटर करेंगे। इसके बाद की जो प्रोसेसिंग है वो मैं आपके लिए जो है आगे दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर हम जो है पहले स्टूडेंट का जो है फिंगर कैप्चर कर लेते हैं। यहाँ पर आपके लिए जो थोड़ा इंतज़ार करना है, आपका थोड़ा यहाँ पर समय लगेगा। ये आपके डिवाइस में जो है आपके सिस्टम में जो है कौन सी डिवाइस लगी है ये सर्च करेगा। तो यहाँ पर हम जो है इंतज़ार करते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर हमारे सिस्टम में जो है ये पोर्ट है और इस पोर्ट में यहाँ पर मोर्फो की जो है आरडी सर्विस अवेलेबल है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अवेलेबल आरडी सर्विस। तो यहाँ पर कैप्चर फिंगरप्रिंट पर आपके लिए क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके फिंगरप्रिंट डिवाइस की लाइट जल जाएगी और आपके लिए स्टूडेंट का फिंगर डिवाइस पर रखना है।
इसके बाद यहाँ पर ekyc through fingerprint पर आप क्लिक क्लिक कर देना है। जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास जो है इन्फॉर्मेशन वाला पेज आ जाता है। इसी तरह से अगर आप ओटीपी से करेंगे तो आप ओटीपी इंटर करने के बाद जब आप सबमिट पर क्लिक करेंगे, इसके बाद भी आपके सामने जो है यही पेज ओपन होगा। यहाँ पर जो स्टूडेंट है उसकी जानकारी जो है आधार कार्ड के अनुसार भी आ जाती है और जो है समग्र आईडी के अनुसार भी आ जाती है। तो यहाँ पर अब आपके लिए क्या करना है, जैसे कि ये जो पेज है इसका आपके लिए जो है एक प्रिंट जो है स्टूडेंट को दे देना है इस पेज का, या फिर आपके लिए जो है जैसे कि आपने जो है ekyc कंप्लीट कर दी है और आप जो है इस पेज का प्रिंट नहीं निकाल पाए हैं तो उस वीडियो का लिंक भी मैंने आपके जो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो आप जो है इस पेज का जो है प्रिंट भी निकाल सकते हैं, जो कि आप जो है स्टूडेंट को दे सकते हैं, जिससे कि वो जो है स्कूल में जमा कर सकें। तो यहाँ पर हम अब क्या करेंगे कि जो चेक बॉक्स है यहाँ पर चेक बॉक्स लगा देंगे और इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लिखा है कंप्लीट ekyc. तो यहाँ पर हम जो है कंप्लीट ekyc पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर हमारे सामने जो है सक्सेसफुल का मैसेज आ जाएगा और आपकी जो स्टूडेंट की आपने ekyc की थी उसकी जो है ekyc सक्सेसफुल हो जाएगी। अगर आपके लिए जो है चेक करना है कि आपने जिस स्टूडेंट की जो ekyc की है वो हुई है या फिर नहीं हुई है, तो उसके लिए आपके लिए जो है मैंने इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक दे दिया है, जिसके माध्यम से आप ये पता कर सकते हैं कि स्टूडेंट की जो है ekyc हुई है या फिर नहीं हुई है, और आप जो है उसका प्रिंट भी निकाल सकते हैं कि हाँ इस स्टूडेंट की जो है ekyc हो चुकी है।
इस तरह से आप जो है MP shiksha portal पर ekyc कर सकते हैं।
अगर आप आधार से करते हैं तो आपके लिए जो ओटीपी इंटर करना है, अगर आप biometric से करते हैं तो आपके लिए जो है biometric डिवाइस को सिलेक्ट करना है। और इसके बाद जो आगे की प्रोसेस है वो जो है सेम ही है दोनों जो है दोनों केस में। तो इस तरह से आप जो है ekyc कर सकते हैं बहुत ही आसानी से।